नमस्कार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है संत्रा और मुसंबी का स्वाद लगभग एक समान होता है वही इसके गुडों की बात की जाये तो इसके बीच का अंतर बहुत बड़ा नहीं है हलाकि खटे फलों की कई किसने होती हैं जिसमें मुसंबी और संत्रा भी शामिल है मुसंबी को स्वीट लाइब और सत्थु कूडी फल भी कहा जाता है वहीं संत्रे को औरेंज और नारंगी भी कहा जाता है ये दोनों फल सेहत के लिए काफी पाइदे मंद होते हैं दोनों दिखने में बहुत एक समान होते हैं अब सवाल यह है कि संत्रा और मुसंबी में अंतर क्या है दोनों का स्वास्त पर कैसा असर पड़ता है चलिए आपको बताते हैं इन दोनों के बीच अंतर के बारे में मुसंबी विटमिन सी से भरपूर होता है साथ इसमें कई पोशक तत्व भर्पूर रूप से मौजूद होते हैं या देखने में अंडाकार होता है इसका रंग हरा होता है अधिक पकने पर पीले रंगी हो जाती है इसका छिल का पतला होता है ये काफी रसदार फल होता है इसलिए लोग इसका जूस भी ना पसंद करते हैं मौसमी में कैलरी 30 ग्राम काफ 10.5 ग्राम प्रोटीन 0.5 ग्राम फाइबर 2.8 ग्राम विटमिन C 22% आयरन 2 प्रतिशत ओफ दीवी कैलशियम 33 एमजी विटमिन B6 2% थाइमील 2% पोटेशियम 102 एमजी होता है वहीं बात करें संत्रे की तो संत्रा भी विटमिन C से भरपूर होता है इसके लावा इसमें कई पोशक्ततों होते हैं यह दिखने में गोल और मौसम्बी की तुलना में संत्रे का सेवन काफी आसान होता है संत्रे में मौशक्ततों की बात करें तो इसमें कैलरी 47, पानी 87, प्रतिशत, प्रोटीन 0.9 ग्राम, काब्स 11.8 ग्राम, शुगर 9.4 ग्राम, फाइबर 2.4 ग्राम, और फैट 0.1 ग्राम होता है सरदियों में मौसम्बी का सेवन किया जा सकता है इससे पाचन तंत को सुधारने में मदद मिलती है मौसम्मी में मौझूद उच फाइबर, आतों को स्वस्त रखने में मददगार हो सकती है साथ यह फाइबर, वजन को कम करने में भी असरदार होता है वही संत्रे का नेमित रूप से सेवन आपकी केलेस्टरॉल को नियंतरित करता है मधुमे रोगियों के लिए भी या फज़ काफी लाबकारी है संत्रे में विटमिन A होता है जो आपकी आखों के लिए भी अच्छा होता है इन दोनों के फायदों को देखते हुए इसमें कुछ बुनियादी अंतर नहीं है लेकिन ये दोनों समगर स्वास्त के लिए बहुत अच्छे हैं इसलिए आप दोनों में से किसी के भी जूस को नियमित रूप से अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं